पाली सीखो भाग छे इसमें मैं आज एक आपको बहुत छोटी मगर बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट बात बता रहा हूँ दरसल पाली के अंदर जो सद थे पुराने उनमें आधा रे उपर या नीचे का नहीं है अभी तो आप आधिरे बहुत ज़्यादा देखते हैं जैसे प्रक्यति के अंदर है मर्म के अंदर है या रुद्र के अंदर है या अमरत के अंदर है बहुत तरह के हैं जैसे प्रती के अंदर है यानि पैपे नीचे उवाला रे भी लगता है चोटे उका भी लगता है, बड़े उका भी लगता है, आधा डंडे का भी लगता है, उपर का आधारे भी लगता है, सब्दों के बीच में भी आधारे आते हैं, आधारे का बहुत ज़्यादा इस्तमाल है, आज की संसकारी दभासा में, जो आज की संसकारी था है, मगर पाली प्रानी के अंदर आधारे नहीं है, आधारे गायव है तो पाली से यहां तक आते आते आधारे कैसे जुड़ गया और पाली के किन सब्दों के स्थान पर आधारे जुड़ा गया यह एक छोटी सी बात है, बड़ी कमाल की बड़ी यात्रा बहुत इंपोर्टेंट है आपने सुना नहीं, निकमा बहुत सुना है तो आपने धरम सब्दों बहुत सुना है, धम बहुत कम सुना है तो आपने कम सुना है, सुना भी है क्योंकि निकमा बोलते हैं हम उसको तो कम और खाली है, जब कम बोलते हैं तो कर्म बोलते हैं तो इसको ध्यान दीजिए कि कहीं हम निकमा बोलने हैं और कहीं हम कर्मा बोलने हैं यानि निकर्मा नहीं बोलने हैं कहते हैं निकमा बड़ा पैसा है यानि धम और धर्म तो बहुत सारे लोग धम और धर्म की परिवासा देते हैं देनी भी चाहिए क्योंकि जो धर्म है वो आ जिससे पूछेंगे वो नई परिभासा एक गड़के आपको सुना देगा तो उसी के संदर में यहाँ पाली सीखो छे के अंदर है कि आधा रे कैसे आ गया संस्काइद भासा में और पाली में नहीं था तो पाली के किन सब्द की जगे वो आया धम में, आधा में और में हैं जैसा आप यहाँ देख रहे हैं तो आधे में को खतम करके रे बन गया जहाँ जहाँ भी आधे आधे सब्द जुड़े हुए हैं लगबग 80% सब्दों को बदल दिया गया है कुछों में रे आया है कुछों में कोई और सब्द आया है मगर अधिकतर ऐसे सब्द मैं आज आपको पताऊंगा जिनमें रे जोड़ा है बाकी बाद में पताऊंगा मगर आधे जो सब्द हैं उनसे काम पहले चलता था उनको हटा के आधा रे या कोई और चीज़ उसमें जोड़ी गई है कुछ सब्द बाद में भी जोड़े गई जैसे शयशब्द पाली में नहीं है से होता है तो स्यश जोड़ा गया और अधा रे मलाके शरी वाला जो शरे है उसको बनाया गया यह पाली के अंदर नहीं है तो जैसे आप अगर ध्यान देंगे तो जो सुद्ध सब्ध है सुद्ध माने बिलकुल प्यूर होता है और सुद्ध का सुद्र बना दिया और बाद में से भी बदल दिया फिर सुद्ध से शुद्र कर दिया तो ऐसे सुद्ध और सुद्ध से शुद्ध और सुद्ध से शुद्ध और सुद्ध से शुद्ध और सुद्ध से शुद्ध बनाके ये पूरा-पूरा बदल दिया गया यानि आज की समय में इसके अर्थी बदल दिये गये शुद्र जो होता है प्यौर जो होता है जो सुद्र होता है इसका मतलब प्यौर होता है और शुद्र का मतलब गाली होगी हलांकि शुद्र का मतलब प्यौर ही है आज भी मगर चुंकि बदलता चला गया बदलता चला गया इसने लोगों ने इसको उसी रूप में ले लिया आप इसको गाली नहीं मानेंगे तो ये फिर उसी तरह से सुद्ध और पूरी तरह से अच्छा हो जाएगा ये आपके ओपर है तो दूसरा सब्द आता है आप जैसे वन वेवस्ता बहुत देखते हैं अब ये जो वन वेवस्ता है इसमें जो रे लगा हुआ है वो पहले नहीं है तो इसको बोलते हैं वन यानि कि वे आधने फिर पूरा रे यानि कि ये वन हो गया तो वन से वन बना हुआ है रे लगा है इसी तरह से कम है जिसका कर्म बना हुआ है और ये जो कान होते हैं इनको कर्ण बोलते हैं कर्ण और कर्ण को पाली के अंदर जो पुरानी भासा है कहां से ये बना है ये कर्ण से बना है कर्ण से कर्ण बना हुआ है इसी तरह से कत्व का मतलब है कर्टू जिसको कर् उसी तरीके से यह चलता है जैसे टिप के अंदर टिपर बोलते हैं, दब के अंदर दर्वे, दब के अंदर दर्व, दलिद के उपर दलिद, और सहस के उपर सहस्र हो गया, वट के अंदर वट हो गया, दिट के अंदर दर्श्र हो गया, दुबा के अंदर दुर्वा, और मग जो होता है जिसको आप मार्ग बोलते हैं वो मग है दरसल वो मग हो गया दुगम यानि कि दुग का हो गया दुर्ग और मैं आगे लगा है तो दुर्गम और दुग माने हो गया दुर्ग यानि कि इसको कहते हैं बड़ा दुर्गम काम है इसका मतलब दुग है और सग अगर होगा तो उसको आज के समय में स्वर्ग बोलते हैं और अमत को बोलते हैं अमरत और इस्सा को इस्सा नक को नक्र और नग को बोलते हैं नग्न ये आता नहीं है मगर इसको नगन को इतने से उसी इसाब से बोला जाता है नत का मतलब है नर्त और नतक का मतलब है नर्तक निगोध का मतलब है निगोध वटब्रक जिसको बोलते हैं सुद्ध का मतलब है सुद्र नियात का मतलब है निर्यात और निस्ध का मतलब है निश्रे और मिस्स का मतलब है मिस्र यानि जो मिक्स होते हैं उसको मिस्स बोलते हैं कहते हैं मिस्सी रोटी दे दे आज भी चलता है मिस्सी रोटी दे दे मिस्सी का मतलब है मिक्स रोटी दे पंजाबी गंदर मिस्सी बोलते हैं आज भी और हमारे यहां उसको कहते हैं मिस्री रोटी देते यानि मिली हुई देते तो हमारे यहां आदे शेहर एका नौर्थ में इस्तमाल हुआ है मगर पंजाब में पाली आज भी चलती है कहते हैं मिस्री रोटी देते वो मिस्री रोटी नहीं मांगते इद्ध का हो गया इंद्र और इद्धियों का मतलब हो गया इंद्रिय इसी तरह से जो सिद्धी है सिद्धी को बोला सिद्धी जो था वो सिद्धी हो गई और जो रिद्धी है वो रिद्धी हो गई यानि कि इद्धी को रिद्धी बोलने लगे और सब्द को सर्व और सिद्द को सिद्ध हो गया इसी तरह से आपने देखा होगा जो भद्द सब्द है भद्द और भद्दा सब्द है उसको भद्र बोलते हैं या भद्रा बोलते हैं यानि कि जो भद्र सब्द है, भद्र माने बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा आच्छनावाला जो वेक्ति होता है, उसको भद्र बोलते हैं, भद्र वेक्ति जिसको बोलते हैं, तो भद्र का हो गया भद्र और भद्दा का हो गया भद्रा, पेत का प्रेत और मम का मर्म, म रहे में बदल जाते हैं, कोई उपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, ऐसे अधिकतर सब्द हैं, जो रहे में बदले हुए हैं, कुछ रहे में नहीं बदले हैं, तो उनके साथ में जो जो सब्द आता है, जो बोलचाल में बदला आसान हो गया, बोलना उसको बदला गया उ तो आप धम और धम में जब या कम और करम में जब अंतर देखें या आप सुद्ध और शुद्ध में जब अंतर देखें तो आप इसको भासा का अंतर देखें जो इसका अर्थ है उसका अंतर नहीं बनता है वो अलग बात है कि सबसे पहले भासा को मिक्स किया गया खराब किय गया उसके बाद उसके अर्थ को खराब कियागा अगर अगर आप पाली पढ़ेंगे पाली देखेंगे र पाली सीखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आधे जो सब्ध हैं जो आधे क साझर जुड़े होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कमाल के सब्द है जो आधे रह में या किसी और सब्द में बदले गए हैं धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी अप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बतल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीजियो का या सारी वीजियो का इस्तमाल कर सकते हैं, ये हमेशा Copyright Free थी और हमेशा Copyright Free रहेंगे. हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं, उन बातों को हम सरल भासा में, आम भासा में आप तक पहुँचा देते हैं. अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट कर कर या इसको लोड कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दि देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनातर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तंगं सरेन गच्छामी तंगं सरेन गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेन गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेन गच्छामी दूतियं पी धम्मं मर्सरेन गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेन गच्छामी दूतियं पी तंगं सरेन गच्छामी बुखियं पी संदम सर्मं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्मं कच्छामी बुद्धं सर्मं कच्छामी ततियं पी संदम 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 सर्मं कच्छामी तत